जो हकिकत को जानते हैं वो खुदा को पहचानते हैं हकिकत खुदा है हकिकत मसी है अधीकत पर चलना सही जिन्दगी है हकिकत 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 हकीकत क्या है अजीज नाजरीन मसी का खादिम मीरे मजलिस एनुलहबीब एक बार फिर से आपके खिदमत में आपका अपना प्रोग्राम हकीकत लेकर हाजिर हो रहा है आपके खिदमत में मैं अपना आदाब भी बजा लाता हूँ और साथी साथ मैं आपको याद दिलाता हूँ कि हमारा ये जो प्रोग्राम है जिसका नाम हकीकत है किताब मुकद्दस के हवाले से हम इस प्रोग्राम को पेश करते हैं प्रोग्राम बहुत मकबूल हुरा है लोगों को बेहत पसंदार है लोग लोगों के धारे खते हैं फोन आते हैं आप लोगों को हमें बज़ा हुआ था है हुसला अफजारी हो रही हो रही है तो हमने सोचा है कि उन तमाम स favors貌 के जवाब आपको दिये जाएं क्यों दे रहे हैं? मैं किताब मुकदस के हवाले से ये पढ़के आप सुनाना चाहता हूं पहले पत्रस की किताब, अगर आपके पस किताब मुकदस है तो खोलिए देखिए तीसरा बाब और पंदरवी आयत मेरे ख्याल से हर शक्स चो किताब मुकदस पढ़ता है और मसी पर एमान रखता है उसे कलाम पर खासी तवज़ देनी चाहिए ये कलाम है बलके मसी को खुदावंद जान कर अपने दिलों में मुकदस समझो आम मत समझो, मुकदस समझो, खास समझो और जो कोई तुमसे तुम्हारी उम्मीद की वज़े दरियाफ्त करें लोग अक्सर पुछतें भाई आपको मसी में क्या नजर आया और भी तो बहुत सारे हैं एक से एक नबी, एक से एक पेगंबर मसी में ऐसी कौन सी खास बात है जिहां ऐसे सवालाद भी आते हैं ठीक है? उसको जवाब देने के लिए हर वक्त क्या रहो? मस्ताइद रहो क्या रहो? मस्ताइद रहो मस्ताइद, बहुत जरूरी ये लफ़ जो है बहुत खास है, मगर हिल्म कैसे? हिल्म और खौफ के साथ खौफ का मतलब ये नहीं कि आप डरें लेकिन खौफ का खौफ रखकर और हिल्म के साथ, यानि हिल्म कहां से मिलेगा आपको हिल्म कहां से मिलेगा? किताब मुक्द्स से तो वही हम करने जा रहे हैं और आज भी कुछ सवालात हैं हमारे सामने और इस अन्जुमन में मेरे साथ एक बार फिर से शामल है मेरे अजीज दोस्त महमान जनाब रफीक सहब तो हमारा आज का मुद्दे है अगर मसी खौदा है तो क्या खौदा को मौत आ सकती है? एक एपिसोड में हमने इस बात को काफी सामने रखा, इसका खुलासा भी किया कुछ और सवाल है इसी के तालुक से जिनका जवाब हम इस एपिसोड में देने जा रहे हैं तो मेरा पहला सवाल है जनाब अजगर अली साहब आप ही से जब हम जानते हैं कि मसी जो थे बेहद रास्दबास थे उनकी पैदाइश भी पाकजात की, कोई ऐसी वैसी पैदाइश नहीं थी बलकि हज़रत आदम को खुदा ने मिट्टी से बनाया था लेकिन जहां तक के मसी का तालुक है, खुदा का कलाम मुगदस कलाम मुगदस होकर मुजस्थिम हुआ है तो क्या जो मौत और जो सजा खुदा ने हज़रत मसी को दीती जैसे कि हमने पेश्टर एपिसोड में ये देखा था कैसी थी किस गुनाह की सजा थी और एक मुकदस को गुनागार की सजा देना ये कौन सी बात थी इसके ओपर हमें चाहूंगा कि आप कुछ खुलासा करें क्योंके सवाल ऐसा आया और कुछ लोग कहते हैं कि हज़रत मसी की जो मौत थी पहली बात ये मानते नहीं है और फिर कहते हैं कि अगर ये थी तो एक मुझरिम की मौत थी वो खताकार थे और ईसा ही लगता है क्योंकि वो कहते हैं कि उसमें रोमी हुकूमत भी कहीं नहीं सामिल था लेकिन जब आप हजरत मसी का लफ़ों में पढ़ेंगे कि वो अपने मौत के बाबत क्या कहते हैं तो ये सवाल का जबाब हमें सही तरीके से मिलेगा तो हजरत मसी कहते हैं जब लोग पढ़ेंगे 24 का 25 से 27 में जब वो मुर्दों में से जी उठे और हवारी उपर वो जाहिर हुए तो उस वक्त हवारी लोग इस बात पर यकीन नहीं कर पा रहे थे तब उनोंने कहा कर तुम कितने नादान और बेवगुफ हो कि जिन बातों को नबीों ने मेरे बावत लिखी है कि वो पूरा हो कि मैं पहले मरूं और तब जिन्दा हो कर के अपने जलाल में दाखिल होँ। उर तब वो कहते हैं कि जो जो बाते मेरे बारे में मुसे के में और नबियों के सहीफे में और जबूर में ये ताय था तो फर एक्जामपल अगर आप पढ़ेंगे गिंती किताब तो एक किसका चार सले के नौ में लिखा है कि जब इस्राइलियों ने गुना किया तो बहुत सारे सांप आया और उनको काटने लगे और तब उन्होंने द खंबे पर लटका हुआ था और हजरत मसी इस हवाले को कोट करते हैं और यहना तीन का चौदर और पंदरे में कहते हैं कि जैसे मुसा ने साब को खंबे पर लटकाया वैसे मैं भी उपर चढ़ाया जाओंगा यानि मसलूब होंगा और जो कोई मुझ पर इमान रखे वो हमे तरफ कहते हैं कि अच्छा चरवाह मैं हूँ लेकिन वो कहते हैं कि जैसे जकरिया में लिखा है उसके मताबिक मैं मरूंगा लेकिन जब मैं जी उठूंगा तो तुमसे पहले में गलील में जाकर के तुमसे मिलूंगा तीसरी बात जब आप पढ़ें कि जबूर उसका 69 के 25 म और ये पत्रस कूट करते है रसूलों के माल उसका एक क्विसायत में और कहते हैं कि जैसे जबूर में लिखा है वैसे यहुदा ने खुदावन मसीघ को पक्डवाया और यहुदा का खिक्ष मध्याई खिदमत कोई और ले ले तो हम देखते हैं कि ऐसे एक नहीं को कई लेजन साफ फरिष्टों को बुला सकता हूँ लशकर के लशकर जी लेकिन मेरा ये मौत इसलिए है ताकि जो नोविस्ता लिखा हुआ था वो पूरा हो तो कहते हैं कि मेरा मौत कोई मुजरिम का मौत नहीं है खुदा ने पहले से मनसूबे में इसको बना रखा है और उ कि मैं यरुसलिम में जाओंगा पक्रवाए जाओंगा और तीसरे दिन जी उठोंगा और जब हजरत मसी जी उठते हैं तो पतरस पांच बार कहते हैं कि ये इसलिए हुआ ताकि खुदा के मनसूबे में जो बाते पहले से तै थी तो फर एक्जेमपल रसुलों कहमाल दो का 23 से लेके 24 में लिखा है कि जिस बात को खुदा ने पहले से नबियों के मुख के जरिए करे रका था ये तूमने बसी को मार करके पूरा किया जिसे खुदा ने जिन्दा किया है पिर रसुलोग एमाल तीन का अठारे में हो कहते हैं कि जिस बात को खुदाने अपने नभीों के पाक जबाट जुमान से ये कह रखा था, उस मनसुबे को तुम्ने मसी को मार करके पूरा किया. फिर रसुलों के अमाल 4 का 27 से लेकि 28 में वो कहते हैं कि जिस बात को खुदा ने अपने नबियों के जरीए पहले से मनसुबे बना रखा था कि मसी हमारे गुनाओं के खातिर मरेंगे तुम ने उसे मार करके पूरा किया अब इस बात को पहला पतरस एक का 19 और 20 में पतरस फिर कहते हैं कि देखो दुनिया के पैदाई से पेस्तर खुदा ने ये मनसुबा बना रखा था कि मसी हमारे गुनाओं के खातिर मरेंगे और मुकासिफा 13 का 8 में फिर लिखा है कि ये मेमना दुनिया पैदाई से पहले ये खुदा के मनसुबे में कतल हो चुका था तो हम देख किसिडेंट नहीं था कोई मुजरिमाना नहीं था बलके खुदा के मनसुबे में था और मनसुबा क्या है वही मौत हमें जिन्दगी बख सकता है तो सामेई आपको यह जानना और पढ़ना और समझना बहुत जरूरी है इस पर आपका इटर्नीटीटी का हुआ है यानि कि अब मुकदस को गिराना चाहते हैं और सही तरह से उसकी पैरवी नहीं करते आप उन लोगों को आमिल समझते हो और बहुत पढ़ा लिखा समझते हो किसी ने कुछ डॉक्टरिट ले ली है तो ऐसे लोग जो है ऐसे सवालात लेकर आते हैं लेकिन जब हमने परसनल तोर पर जाती तोर पर उनसे मुलाकात करके कहा कि भाई आईए हम आमने सामने बैट कर गुफ्तगु करें तो वो हमसे कभी मिले नहीं उसके बाद चले जाते हैं वो उटके तो उन लोगों की बादों पर तबज़ों मत दीजे अब आपके अपनी जिंदगी आपके हाथ में है उनके बता करना चा रहा था जो असगर भाई कह रहे थे कि एक हस्ब मामूल है मामूली सानियम है इस दुनिया का कि जो शक्स गल्ती करता है वो उस गल्ती का खामियाजा नहीं भुगतता है आपका बच्चा गल्ती करता है आप खामियाजा भुकतते हैं जिस की जिस जानवर की आप अब अब ये मामूली सा एक नियम है आस्मान के खुदा का और इसलिए हजरत मसी से गुनाह सरजद नहीं हुआ था गुनाह तो हमसे सरजद हुआ था लेकिन हमारे गुनाहों की माफी तब होगी जब कोई वे आप शक्स मेरे गुनाहों का खामियाजा भुकते देखे इधर आ तो अब यह कि भी वे इसके खाल के बदले आँख बचेगी यानि कि जिसम का एक एक अज़ा जो है वो बच जाएगा जैंनम की आग से अब सबाल यह यूठता क्या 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 चाओंगा जीस जानवर को हम कुर्बान कर रहे हैं किया वह भी हमें नहीं पता कि अभी निकलिया यह अंदर से नासूर निकलिया यह और भी अच्छा अब एक बार इसमें और भी है एब हम लंगडे लूले काने वस्ते देखते हैं अभी यह जूटब मकारी लगाबाजी याशी और क्या कहते है जिनाकारी यह वो बेएब हो और इसलिए हजरत मसी जैसा ब मैं यह कहना चाहूंगा कि अभी तक आज तक ख़दावंद युस्व मुसी ने अपने हम असर लोगों को जो जिन्हों ने उसको दर्द जियत पहुँचाई उनको चैलेंज दे दिया उनसे कहा कि आप मैंसे कौन ऐसा है जो मेरे अंदर किसी गुना की निशा भी कर सकता है गुना के अज तक ना उन लोगों ने कोई गुना थाबित किया और ना इनसाइनियत ने आज तक कोई गुना युस्व मुसी के अंदर साय चैलेंज आपने जो एक बात बतायती है जानवर की किक शीर आप 살ए है कि मैं बतातुँ मेरे घर के बाहर अर्बानी के बकरे मिने वक्त था और दो एक बक्रा दूसरे को बुरी तरा मार रहा था इतना उसको मारा कि उसका सिंग तोड़ दिया उसने मार मार के तो अब ये बैयर था कि ये बक्रा ये तो अब देखिए जब मोरल कोड की बात करें है तो हाँ तो अब साइंटिफिक ली जानवरों में ये तहज अखी तरीके से जानवरों को पाक या बैयाइब का दर्जा दिया ही नहीं जा सकता है सबाल ये है कि जानवरों में कि आजकल तो इसान भी ऐसा हो रहा है लेकिन अब देखिए उसी का जो मुसाबा है जो इबरानियों के खत 10 और 9 में हजरत पालुस बताते हैं कि ये तमाम जो कुर्बैनिया थी वो आने वाले हजरत मसी के अक्स थे और इसे लिए यासायात किरिपन बाब एक सले के बारह में और जबूर चालिस का पांच सले के छे में हम पढ़ते हैं कि ये उन्होंने देखा कि एक दूसरा मेमना है यानि जो सक्स है और वो बेयाइब है और आप अपने क्या खुब ओक है असरब साब कि योहना एक bé 98 में हज्ञ gallery कहते हैं कि देखो ये खुदा का बरह है जो दूसा वो फॉझे अधा ले जाता है और इसी योहना आठ के 46 माजरत मसीए दावा करते हैं चैलेंजे करते हैं कि तुम्हें कौन है जो मुझे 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 इसमें वो कोई भी इल्जाम साबित नहीं होता जो तुम इसमें लगाते हो और ये बेयाब है इसमें ऐसा कोई आप नहीं पायाता है जो कहती है हज़रत मसी बेयाब थे बेकसूर थे और उनके जैसा पाकबाज हुए ही ने जिया इसलिए कही लोग सवाल करते हैं ने चुनी स कुछ बच्चों ने पूछा मुझसे अंकल आपका पगरा नहीं आए आपने खुर्बाणी नहीं दी मैंने कहा कि मेरा जो मेमना था कपका जिबा हो चुका है जो बेयाब था अब मुझे आगे चलकर खुर्बाणी देने के जिर्वत नहीं है वह वागई हुआ है मेरे साथ खेर जरा एक स्वाल है आपसे परेक्से पहले मैं यह पूछना चाहता हूं कि बहुत सारे नभी भी गुजर गए और कुछ किताबे कहती है यह फो पर्गंबर जो आया जो भी रसूल आया वो सारे की सारे मरे हैं तो उनकी मौत और मसीर की मौत और एक आम इंसान की मौत में क्या फर्क था जमीन और आस्मान का फर्क है पहली चीज़ हम जो मरते हैं इनसान जो मरते हैं उनसे उनकी जिन्दगी में कोई ना कोई छोटा या बड़ा गुना सरजद होता ही होता है लेकिन मसी बे एब बे कसूर बे इल्जाम ये मासूम ये सारी खूबियां मसी में थी इस लिए इनसान की मौत मसी की मौत की बराबरी नहीं कर सकती पहली चीज़ दूसरी चीज़ जो मसी मरे जिस वकद उन्होंने जान दी अपनी हैकल का पर्दा मकदिस का पर्दा फट गया इसका मतलब क्या था कि आम इनसान पाक तरीन मकाम में दाखिल नहीं हो सकता था मसी के मरने के बाद जब वो पर्दा फट गया यानी हम सब के लिए वो दर्वाजा खुल गया हम जब चाहे जहां चाहे जिस वक्त चाहे खुदा के पास जा सकते हैं यह हुदूरी में जा सकते हैं आपने जो अभी भी फरमाया मनसूर साहब बहुत अच्छी बात थी आपके लिए कोई खास ऐसा घर बनाया जाए जहां पर आप जाएं तो ही आपकी अबादत कुबूल होती है ऐसा कुछ नहीं है आज खुदा हमसे डायरेक्ट रिश्टा जिसे कहते हैं न सीधा सीधा रिश्टा कायम कर चुका है मसी के जरीए जी आप फरमा रहे थे आगे मक्दिस का परदा फट गया हम जिस वक्त चाहे जब चाहे खुदा के पास जा सकते हैं कोई वक्त की पाबंदी नहीं है और कोई जगे की पाबंदी नहीं है खुदा हमारा इमान है कि खुदा हर जगा मौझूद है लेकिन बेहतर है कि सब मिलकर उसकी अबादत एक जगा करें लेकिन अगर हम चाहे तो हम अपने घर में भी अबादत करते हैं अपने बिस्तर पर भी इबादत करते हैं, जहां चाहें कर सकते हैं. जी बहुत-बहुत शुक्रिया, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, उसके बाद हम फिर हाजर होंगे, वक्त कम है, लेकिन बातें बहुत सारी हैं आपको बताने के लिए, बस हम गए हो रहा हैं. पर आपकी से अज़ के सिके लुक्रिया, बस्कूल हम आपकी सूल करते बाद के बेक्षाने के सुझेए, और रहा हैं। और वस्त कास्वित पूश्ड़ बताने के स्ट्टराइग के लिए के लिए फुच्टर मेर्स, अबहा हैं।, प्र संबगे लिएर अस्टराइ बवलेश कि अधिए नाजरी जैसा कि हमने कहा था हम गए और वापस आए हैं और मेरा सवाल है अब जनाब रफीक साहब आप से सवाल ये है कि गुड फ्रैड़े यानि कि मुबारक जुमा जो होता है उस रूज मसी को कुर्बान किया गया था और हम उसे गुड फ्रैड़े या मुबार जुमा कहते हैं अगर हमारे हां कोई मारा जाए या कुछ ऐसा उसके साथ हाथसा हो तो क्या हम खुशी मनाएंगे मातम मनाते हैं लोग अगर उनके हैं कोई उनका अजीज गुजर जाता है सदियों से मातम लोग मनाते आए हैं तो हम क्यों नहीं मातम मनाते हैं हम खुशी क् पहले की बात है, मदरास में एक जवान लड़के का दिल खराब हो गया, उसका अपरेशन होना था और उसको नया दिल चाहिए था, आखे तो डोनेट की जा सकती, गुर्दा तो डोनेट, दिल तो एक ही है, हुआ क्या कि एक लड़के का एकसिडेंट हुआ और उसकी ब्रेन ड पच्चे का दिल उसको दे देंगे, और ये दिल एन में लेके जाया गया, अब आप से ये पूछना चाहता हूँ, एक जगे तो मातम है, पर वो जो चिन्नाई में है, उसके लिए ये मौत कौन सी मौत है, खुसी की मौत है, ये उनके लिए गुड फ्राइडे है, जिस दिन हज़त मसी मरे, उस दिन मालूम क्या हुआ, उन्हों ने सिर्फ एक बार अपनी जान दे करके, अजल से लेकर अबद तक के लोगों के गुनाहों का कफारा किया, जिसमें मैं और आप शामिल है, इसलिए वो दिन गुड फ्राइडे का था, बरबा को छोड़ा गया, उसको ज खड़ा था, मैं जुम्हे का दिन था, अपनी अबादत करके, वहाँ पर खड़ा था, दूआ करी लिए आया था, लोगों का अंदर जाके बैठ जाएए, जब मैं अंदर बैठा हूँ, खुदा के रूने मुझसे बात करी, रफीक तू गुनेगार है, मैंने तौबा करी, अपनी जिंदगी उस खुदा के हाथ में सुपूर्ट कर दी, मेरे गुनाहों की माफी हुई, और मैंने उस अब्दियत के बादशाह को, जिसने मेरा फिदिया गुट फ्राइडे के दिन दिया था, मुझे नजात हासिल हुई, मेरे लिए गुट फ्राइडे था, पहला कु पंद्रा तीन में लिखा हुँ, हमारे गुनाहों के लिए मरे, नौबाप पंद्रा आयत में लिखा हुआ है, इबरानियों में, इसी सबब से वो नए एहद का धर्मियानी है, ताकि उसके मौत का वसीले से जो पहले मौत के वक्त, खुसुरों की मौफी के लिए हुई है, बुलाए हुए लोग वाइदे के मताबिक अबदी मिरास के हासिल हो, जो मिरास का मिलता है हमें हिस्सा, वो मौत के बाद मिलता है, बेशक, तो इसलिए जब हज़रत पसी मरे तो वो बाप की जितनी मिरास थी, उसके हम सेदारें इसलिए गुड फ्राइडे था, तीसरे बा इसलिए आयत में लिखा इबरानियों में, खुदा के फजल से वो हर एक आदमी के लिए मौत का स्वाद चका हज़रत मसी ने, इसलिए हर एक आदमी जो मौत से जिंदगी में दाखिल होता उसके लिए गुड फ्राइडे है, दस बाप की ग्यारी में आयत में लिखा, अच् की बात कर रहे हैं, दूसरे लोग जितने भी दुनिया में मेरे, चाहे नभी थे, मशूर लोग थे, वो उनकी मर्जी नहीं थी मरना, वो जबर्दस्ती मर गए हैं, लेकिन खुदा वंद यूसम मसी ने, मौत आई उनको, सलीब पर कहा, जब अजियत दी गई, खुद कहा, मैं अपनी रूख तेरे हवाले करता हूँ, यहनु वो एक रजाकारा ना मौत थी, उनके अपनी मर्जी से, जैसा उन्होंने फर्माया भी तो था कुछ, कि मेरे पास एक्तियार है कि मैं अपनी जान दे सकता हूँ, जान ले भी सकता हूँ, यहनना दस के सतरह और अठारे मे मैं अपनी जान दूँ, और यकीनान उसमें कोई शक नहीं है क्योंके देखिए ना तीसरे दिन वो जिन्दा होकर वापस आए, और चश्मदीद गवाह थे वापर, लोगों ने उनको देखा था, मरते हुए, उनकी जान को निकलते हुए, देखा था लोगों ने अपनी उनकी वो थी, राज था, तो वो सारे ओफिसर मौजूद होंगे, और देखे, यहां पर एक बात हमें सुचने की जरूरत है, मान लेजिए, आज यहां एक कोई इनसान की मौत होती है, सरयाम, जो गवर्मेंट के तरफ से फासी के सजा सुन चुका है, और उसके लिए एक उस उसके तमाम सागिर्द गवा हैं, तीसरे उस मुल्क के उस जाती के लोग सब गवा हैं, चौत है कि उसके दुश्मन के मुल्क के सारे जाती के लोग गवा हैं, और 600 साल के बाद अगर कोई आ के कहे कि हमने एक खुआब देखा है, हमने एक विजन देखा है, कि भाई ऐसा कोई और मर गया उसे जूटा साबित कर देते हैं लोग जूटा है क्या कोट के अंदर ऐसा वही या ऐसा किस्सा कोई मानने के लिए तयार है और उसके ऊपर कोई जज्मेंट दे सकता है अगर जच के साब में आप अपने आपको फर्जिया तोर पे जाहिर कर सकते हैं पर जहां सजा की बात हो और ऐसी लांती मौत की तो अगला आदमी जब मारा जाए कियागा मैं वो नहीं हूँ मैं यहुदा हूँ मैं तेतिया हूँ मैं कुरेनी हूँ मैं यह श्वसी नहीं हूँ मेरी शकल लग रही होगी वो नहीं बर्दाश कर पाएगा वो हकीकत बोल जाएगा औ और वहां पर यह कि अगर कोई मुकदमा दायर भी करता तो कोड जो है उठा के फेक देता है उसकी अरजी को बलता है भी केनाट एकसेप्टेट सॉरी तो अजीजों यह रहा हमारा भी मुकदमा जो एक पूसम का मुकदमा ही था हमने पैरवी की है हमने जो दलील पेश की हमें के हमारा मुकदमा जो था बहुत मजबूत था और खुदा की तरफ से भी हम मैं मानता हूँ कि हम लोगों को जीत हासल हुई है और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी एमान लाएं क्योंके आपकी अपनी जिंदगी का सवाल है कोई आपको नहीं बचा सकता जो शखस अपने आपको नहीं बचा सका वो आपको क्या बचाएगा लोगों ने कहा था कि जब मसी सलीब पे थे अगर तु खुदा का बेटा है तो सलीब से उतर कर आपने आपको बचा उस वक्त मसी नहीं उतर किया लेकिन तीसरे दिन फत्याब होकर मौत पर फत्य हासल करके शैतान को अगर आप इस पारे में और जानकारी चाहते हैं तो हमें इस पते पर खत लिखें पोस्ट बॉक्स नंबर 8028 नाइडिली 110033 फिर आप से दुपारा रुबरू होंगे इसी वक्त तब तक के लिए शुक्रिया खुदा हाफिज हकेकत खुदा है हकेकत मसी है हकेकत पर चलना सही जिन्दगी है हकेकत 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 हकेकत